chocolate mava gujiya. Hello friends, मैं एकता आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज मैं मुंह में घुल जाने वाले चॉकलेट लवर्स के लिए लाई हूँ chocolate mava gujiya. बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, तो बस देर नहीं करते हैं, चलिए बताते हैं कैसे बनाते हैं chocolate mava gujiya. इसके लिए देखिए मैंने 200 ग्राम मावा लिया है और आप इसे घर पे भी मावा बना सकते हैं। मैंने कोको पाउडर लिया है, चॉकलेट लिया है, ड्राई फ्रूट लिया है।
तो आप इसे किसी त्यौहार पे भी बना सकते हैं, बहुत स्वादिष्ट लगती है। तो पहले हम जो इसके अंदर की स्टफिंग बनाएंगे, तो गैस देखिए मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है और गैस का फ्लेम लो रखा है। तो लो फ्लेम में हम इसे मावा को थोड़ा भुनेंगे। तो ये देखिए हम इसे बहुत ही लो फ्लेम में भुनेंगे, क्योंकि ये मावा जो है पहले से मैंने इसे जला के रखा है, तो बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करना है। और इसे हम खोए को अच्छे से क्या करेंगे कि सेकेंगे। अगर आपको ये सेकना नहीं चाहते हैं तो आप मिक्सर की जार में भी डाल के इस जो खोए को आप चला देंगे तो ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। तो बस देखिए फटाफट एक से दो मिनट में ही ये जो मावा है परफेक्ट जो है सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम यहाँ पर अगर आप 200 ग्राम मावा लिए हैं तो 100 ग्राम आपको क्या करना है, नारियल का भूरा डालना है। तो ये देखिए मैंने 100 ग्राम नारियल का भूरा डाला है। चॉकलेट गुजिया बनाने के लिए तीन चरण पूरी करनी होती है। नॉर्मल आप जिस तरह से मतलब फीलिंग बनाते हैं गुजिया की, सेम वही बनानी है, लेकिन बस देखिए इसमें क्योंकि ये चॉकलेट गुजिया है तो इसमें चॉकलेट डालना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम ड्राई फ्रूट डाल दे रहे हैं। तो ये देखिए मैंने ड्राई फ्रूट डाल दिया है और इसके बाद हम डालेंगे कोको पाउडर। तो ये देखिए ये दो बड़े चम्मच, पूरा दो बड़े चम्मच कोको पाउडर है। आप चाहें तो चॉकलेट सिरप भी डाल सकते हैं, ये मैंने चॉकलेट भी डाल दिया है। और इन सबको अच्छे से, बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए ये सब चीज़ अच्छे से मिक्स करेंगे, बहुत ही आसानी से ये स्टफिंग जो है, जो इसकी फीलिंग तैयार हो जाती है बहुत ही इजी तरीके से। तो देखिए गैस का फ्लेम आपको ध्यान रखना है, एकदम लो रखना है। लो फ्लेम में ही आपको इसको, इसकी फीलिंग को बनाना है, नहीं तो ये लग भी सकती है। तो देखिए अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और बंद करने के बाद भी इसे चलाते रहेंगे। तो बहुत ज़्यादा आपको नहीं गैस के फ्लेम को एकदम लो रखना था। और इसके बाद आपको, क्योंकि ये कढ़ाई अभी गर्म है, लगातार आपको इस तरह से ऊपर नीचे करते हुए इसकी फीलिंग को तैयार करनी है। तो बस इस तरह से चलाते हुए हम इसकी फीलिंग को ठंडा कर लेंगे।
तो बहुत ही स्वादिष्ट टेस्टी ये गुजिया बन के तैयार हो जाती है। अब देखिए इसमें मीठा के लिए आप चीनी भी ऐड कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर मिश्री यूज कर रही हूँ। तो आपको गर्मा गर्म में नहीं डालना है, मिश्री को तोड़ के मैंने पाउडर बना लिया।
तो देखिए अब इसको हम ये जो पाउडर बनाए हैं इस जो स्टफिंग तैयार कर रहे हैं उसमें डालेंगे। जब ये ठंडा हो जाए हल्का तभी आप डालिएगा, नहीं तो ये क्या होगी, ये पिघल जाएगी। तो ये सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा। जब ये स्टफिंग ठंडी हो हल्की सी तब आपको डालना है। तो बस देखिए मैं यहाँ पर मिश्री है उसको अच्छे से मिक्स कर दे रही हूँ। मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो बस देखिए इसको भी डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फटाफट ये स्टफिंग देखिए तैयार हो जाएगी। बस आपको अच्छे से इसको मिला लेना है। तो ये देखिए बस ये अच्छे से मिलके रेडी हो चुकी है, स्टफिंग एकदम रेडी है।
तो देखिए इस स्टफिंग को एक बाउल में आपको निकाल लेना है। तो बस देखिए मैं इस स्टफिंग को एक बाउल में निकाल ले रही हूँ। तो ये देखिए इस तरह से बाउल में आपको निकाल लेना है। बहुत ही लाजवाब ये चॉकलेट गुजिया होती है। तो आप इसे किसी त्यौहार पर बना सकते हैं या ऐसा, ऐसे भी आपको कुछ मीठा खाने का मन हो तो भी आप ऐसे बना सकते हैं। तो बस देखिए इस तरह से हम बाउल में अच्छे से निकाल लेंगे। तो इधर देखिए मैंने इस बाउल से दो बाउल मैंने मैदा लिया है और अब हम मैदे में मोयन डालेंगे। तो देखिए हम इसमें सात से आठ बड़े चम्मच जो है आप रिफाइंड ऑयल डाल सकते हैं, देसी घी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर रिफाइंड ऑयल डाली हूँ। तो ये सात से आठ बड़े चम्मच है रिफाइंड ऑयल। और देखिए सारा मेज़रमेंट हम इसी बाउल से कर रहे हैं, क्योंकि इसी बाउल से मैंने दो बाउल क्या किया था, मैदा लिया था। तो आपको इसमें जैसे अच्छा मोयन देना है ताकि ये जो गुजिया बने वो इतनी सॉफ्ट बने कि एकदम मज़ा आ जाए। तो बस देखिए मैं इसे अच्छे से पहले मिक्स कर लूँगी ताकि जो मोयन है अच्छे से मिल जाए। ये देखिए अच्छे से मिल जाएगा। ये इस तरह से सारे मोयन को हम अच्छे से मिला ले रहे हैं।
तो देखिए उसके बाद हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और ये देखिए थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसका एक परफेक्ट डो लगा लेंगे। तो मोयन एकदम रेडी हो चुका है और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल रहे हैं। तो ये देखिए इस तरह से हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के एक परफेक्ट डो तैयार कर लेंगे।
तो ये देखिए बहुत थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एकदम परफेक्ट डो तैयार कर लेना है। तो बस इस तरह से हम डो को अच्छे से गूँथ लेंगे। बहुत ही सॉफ्ट ये chocolate mava gujiya बनती है, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिए। तो देखिए इस डो को मैंने कपड़े से अच्छे से कवर कर दिया है ताकि अच्छे से ये और सेट हो जाए। तो यहाँ पर देखिए दो से तीन मिनट हो गए हैं और ये डो अच्छे से सेट हो गया है। तो अब इसकी हम गुजिया बनाएंगे। तो पहले छोटे-छोटे आपको पेड़े बना लेने हैं। तो बस देखिए इस तरह से हम जितनी बड़ी आपको गुजिया बनानी है उस हिसाब से आप छोटा-छोटा पेड़े कट कर लीजिए। ये देखिए इस तरह से छोटे-छोटे पेड़े कट कर लेंगे इस तरह से। और अब हम इस तरह से गोल-गोल बना लेंगे। तो मैंने बताया, और जो सारा डो है उसे आपको क्या करना है, अच्छे से कवर करके रखना है। तो बस देखिए इस तरह से हम गोल गोल इसकी पूड़ियाँ बना लेंगे। तो बस देखिए हमने इस तरह से थोड़ा सा मैदा लगा के गोल गोल इसकी पूड़ियाँ बना लेंगे। तो जैसे आप नॉर्मल ये गुजिया बनाते हैं सेम उसी तरह बनाना है। तो बस देखिए आपको क्या करना है, इसे बहुत ही अच्छे से बेलना है। बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही टेस्टी ये गुजिया बनती है। तो देखिए ना इसको बहुत पतला बेलना है ना बहुत मोटा। और अब इस तरह से जो भी आपकी गुजिया की सांचा है उसमें आपको डाल देना है। अगर आपके पास सांचा नहीं है तो बिना सांचा के भी आप बना सकते हैं। गोल ले लीजिए और इस तरह से डाल के देखिए इसमें हम अच्छे से स्टफिंग भरेंगे। तो इसमें देखिए मैंने दो चम्मच अच्छे से दो चम्मच आपको स्टफिंग भरना है। तो बस देखिए दो चम्मच स्टफिंग भर लिए और थोड़ा सा पानी लगा लेना है, किनारे किनारे पानी लगा लेना है ताकि जो है गुजिया अच्छे से चिपके। तो बस देखिए इस तरह से मोड़ के, ये देखिए मोड़ के, और आपको ये देखिए इस तरह से मोड़ के अब आपको अच्छे से कट करना है। तो ये इस तरह से मोड़ के जब आप कट करेंगे ना तो एकदम भरी भरी गुजिया जो होती है, बहुत लोग कम इसमें इस जो इसकी स्टफिंग होती है कम भरते हैं, तो उससे जो गुजिया उतनी मस्त नहीं लगती। तो एक बार आप अच्छे से पूरा स्टफिंग करके गुजिया बनाइएगा। तो ये देखिए इस तरह से हम आपको खोल के दिखा रहे हैं। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट इस तरह से आपको सारी गुजिया को बना लेनी है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से, तो देखिए इस तरह से सारी गुजिया को हम अच्छे से स्टफिंग भर लेंगे। तो बस देखिए फटाफट हम सारी गुजिया में इस तरह से स्टफिंग भर दिए हैं। अगर आपके पास सांचा नहीं हो तो आप इस तरह से हाथ से भी बना सकते हैं। तो ये देखिए गुजिया बन के रेडी हो चुकी है। और अब आगे के प्रोसेस में तो यहाँ पर देखिए गैस पे मैंने कढ़ाई रख दी है और इसमें मैंने तेल डाल दिया है। तेल को ना बहुत गर्म करना है और ना ही बहुत ठंडा रहने देना है। मीडियम फ्लेम जो होता है उतना तेल आपको गरम रखना है और अब एक एक करके गुजिया को डालनी है। तो ये देखिए एक एक करके हम गुजिया को डाल दे रहे हैं। बहुत ही लाजवाब टेस्टी ये chocolate mava gujiya बनती है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो ये देखिए मैं एक एक करके जितना इसमें आराम से गुजिया आ जाए मैं उतना डाल दूँगी। तो बस इसको डाल के और अब क्या करना है, जितना आराम से आ जाए तो इसमें अभी एक दो और आ जाएगी। तो हम इस तरह से सारी गुजिया को डाल दिए हैं और अब ऊपर नीचे करके हम इसे उलट पुलट ले रहे हैं। तो बस देखिए ऊपर नीचे करके हम इसको उलट पुलट लेंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको अच्छे से इसको फ्राई करेंगे। तो देखिए बहुत अच्छा अब धीरे धीरे आपको दिख रहा होगा कि इस गुजिया का कलर जो है बहुत ही अच्छा आ चुका है। तो अब इस तरह से सारी गुजिया को हम निकाल लेंगे। तो बस देखिए इस तरह से सारी गुजिया को हम निकाल ले रहे हैं। बहुत ही लाजवाब टेस्टी ये chocolate mava gujiya बनके तैयार है।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी chocolate mava gujiya की रेसिपी अच्छी लगेगी तो आप ज़रूर कमेंट करिएगा और आप ये भी ज़रूर बताइएगा कि आप किस शहर से कमेंट कर रहे हैं ताकि मैं आपका धन्यवाद कर सकूँ। तो बस देखिए फटाफट हम इस तरह से chocolate mava gujiya को निकाल लेंगे। बहुत ही लाजवाब और बहुत ही टेस्टी ये chocolate mava gujiya बनती है। तो आप भी इस तरह से ज़रूर बनाइएगा। ये देखिए बहुत ही अच्छी, बहुत ही लाजवाब ये गुजिया बनके तैयार है। तो ये chocolate mava gujiya है तो इसको डेकोरेट करना बहुत ज़रूरी है। तो अब हम इस पे के ऊपर से चॉकलेट को मेल्ट करके इस तरह से अच्छे से डेकोरेट कर देंगे। तो आपको जैसे भी आए आप इस तरह से बहुत ही अच्छे से इसको डेकोरेट कर दीजिए।
तो देखिए अंदर और बाहर से दोनों तरह से ये chocolaty gujiya बहुत ही लाजवाब बनी है, बहुत ही चॉकलेटी है। और I hope कि आपको टेस्टी लाजवाब chocolaty gujiya की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you friend.